दोस्तों, चक्रवात तूफान को लेकर बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चक्रवाती तूफान यास से निपटने की तैयारियों की समीक्षा के लिए बैठक करने जा रहे हैं, जिसमें कई मंत्री और अधिकारी भाग लेंगे। इस बैठक में गृह मंत्री के अलावा एनडीएमए के प्रतिनिधि भी भाग लेंगे। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने बताया है कि बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव के क्षेत्र के चक्रवाती तूफान यास में बदलने की संभावना है और उसके 26 मई को पश्चिम बंगाल तथा उड़ीसा तट पर पहुंचने का अनुमान है। आपको बता दूं, 12 घंटों में विकराल होगा तूफान यास, बढ़ रहा है आगे। देखिए, 25-26 मई को इन इलाकों में बरस सकता है कहर। यास तूफान के अगले 12 घंटे के दौरान उत्तर पश्चिम दिशा की ओर बढ़ने की संभावना है। चक्रवाती तूफान 24 मई तक तेज होगा और 26 मई को उत्तरी उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश तट से टकराएगा। IMD के मुताबिक 24 मई तक चक्रवाती तूफान बहुत गंभीर चक्रवाती तूफान में बदल जाएगा। ये उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ना जारी रखेगा और 26 मई की सुबह के आसपास पश्चिम बंगाल और आसपास के उत्तरी उड़ीसा और बांग्लादेश के तटों से टकराएगा। विभाग ने कहा है कि तूफान 26 मई 2021 की शाम के आसपास पश्चिम बंगाल और आसपास के उत्तरी उड़ीसा और बांग्लादेश तटों को पार कर सकता है। इतना ही नहीं, विभाग ने 25 मई को उड़ीसा, बंगाल और 26 मई को उड़ीसा, झारखंड, उप हिमालयीय पश्चिम बंगाल और सिक्किम में भारी से बहुत भारी वर्षा की संभावना जताई है। IMD के मुताबिक 26 मई को उड़ीसा और 25 और 26 मई को पश्चिम बंगाल में अत्यधिक वर्षा के साथ भारी से बहुत भारी वर्षा होने की संभावना है।